हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Realme X7 में और Realme X3 में और देखते हैं दोनों में से बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। Realme X7 की है 6.4 इंच की, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल और इसमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले का यूज़ किया गया है। और Realme X3 की है 6.6 इंच की, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल और इसमें I P S display का यूज किया गया है। और आपको Realme X3 में डुअल पंच डिस्प्ले दी गई है और X7 में है सिंगल पंच डिस्प्ले। और बात की जाए प्रोसेसर की, Realme X7 का है डायमेंसिटी का 800U का और CPU है two point four gigahertz octa core का और इसमें सेवन नैनोमीटर्स का फिनफेट और इसका GPU है जी सत्तावन है MC3 का। और Realme X3 का जो प्रोसेसर है वो स्नैपड्रैगन का है आठ सौ पचपन प्लस का, CPU है दो पॉइंट छियानवे गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा कोर का और इसमें सेवन नैनोमीटर्स का फिनफेट और इसका GPU है छः सौ चालीस का। बात की जाए बैक कैमरे की, Realme X7 का है triple sixty four plus eight plus two plus megapixel का, Realme X3 का क्वाड में sixty four plus eight plus eight plus two megapixel का। बात की जाए फ्रंट कैमरे की, Realme X7 का है सोलह मेगापिक्सल का और Realme X3 का है डोल सोलह प्लस एट का। और बात की जाए बैटरी की, Realme X7 में दी गई है चार हज़ार तीन सौ दस एम एच की और Realme X3 में दी गई है चार हज़ार दो सौ एम एच की और दोनों में बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। और बात की जाए चार्जर की, Realme X7 में है पचास वाट का, Realme X3 में है तीस वाट का और दोनों में टाइप्स का सपोर्ट दिया गया है। और बात की जाए सिम की, तो आप दोनों ही फ़ोन में दो सिम और साथ में एसडी कार्ड डाल सकते हो और फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक आपको दोनों फ़ोन में मिल जाता है। बात की जाए रैम की, दोनों में सेम है, छः जी बी आठ जी बी की दी गई है। बात की जाए मेमोरी की, दोनों में सेम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी की मिल जाती है। और बात की जाए ऑपरेटिंग सिस्टम की, दोनों का सेम है एंड्रॉइड टेन। और बात की जाए कंक्लूजन की, तो Realme X7 में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है और पचास वाट का फास्ट चार्जर मिल जाता है। और Realme X3 में आपको स्नैपड्रैगन आठ सौ पचपन प्लस का प्रोसेसर दिया गया है और डुअल फ्रंट कैमरा है और सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का क्वाड में कैमरा मिल जाता है। तो फिर आपको दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद है बॉक्स में ज़रूर बताना। और ये था कंपैरिजन दोनों फ़ोनों का। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।